नमस्कार दोस्तों मैं हूँ विरेल और आप सभी का स्वाज़त करता हूँ हमारी चैनल हेल्थ एंड किर्दी में दोस्तों जब भी किसी पेशन का ट्रांस्प्लांट हो जाता है उसके बाद कभा जाता है कि उसको सबसे ज्यादा इंफेक्शन से बचना है क्योंकि किर्दी ट्रांस्प्लांट पेशन को गोई इंफेक्शन हो जाता है वो उसकी किर्दी पे इफेक्ट करता है और दिरे दिरे उसकी किर्दी फिल से फेल हो सकती है तो kidney transplant patient के उपर एक बड़ा सा खत्रा होता है infection लगने का वैसे तो बहुत सारे infections होते हैं लेकिन आज हम इस वीडियो में बात करेंगे BK virus के बारे में जो बहुत सारे patient को transplant के बारे सता था है बहुत परिशन करता है और कुछ किस्तों में BK virus वज़ा भी बनता है किड्नी फेल होने की तो होता क्या है BK virus उसके बारे में थोड़ा सा हम समझने की कोशिश करते हैं देखे BK virus नाम है उसका कोई full form वैसे तो नहीं है क्योंकि 1971 में जिस किड्नी पेशन्ट को सबसे पहले ये BK virus डाइग्नोस हुआ था उसके नाम पर से BK लिया हुआ है उसका नाम होगा जिसमें से नाम में से B लिया होगा तो इस तरह से BK virus पहचाना चाता है और उसका पूरा नाम देखे तो BK Polyuma virus यह उसका पूरा नाम है लेकिन को पूरा बोलता Bk virus ही होता है, क्योंकि वो सबसे पहले 1971 में इस이션 को हुआ था अब छटडी के वन बता चला है रुज्तो के Bk virus हर इंसान की बोडी में होता है यह एक virus है जो हर इंसान की बोडी में होता है चाहे उसके बास दो किड्नी ओ एक कृड्नी ओ डायालीस पे ओ या ट्राश्प्लांट पे हो उसके बोडी में में भाईरस होता है लेकिन वो इनएक्टिव होता है यूगि शरीद की जो इम्मुनिटी होती है वो इस तरह के बहुत सारा वाईरस अमारी बोड इने होते है उसक इसको दबाई जो दी जाती है वो होती है Immuni Suppression मतलब immunity को दबाने वाले immunity को कंच्रोल में रखने वाले ये दबाई होती है जिससे patient की immunity कम हो तो जो नई किड़नी बोडी में डाली है उसको भी reject ना कर सके क्योंकि अगर immunity बहुत बढ़ भी जाती है तो क्या होता है कि हमारी immunity नई जो किड़ी हमारी बोड़ी में आई है उसके साथ लड़ने की भी कोशिश करती है और उसको reject कर देती है इसलिए kidney transplant patient को ये immunosuppression दवाया दी जाती है जिसके कारद उसकी immunity कभड हो जाती है और उसमें से एक है हमारी नई वाली kidney वो नया ओर्गन है तो सबसे पहले उसके उपर effect पड़ता है और उसका result हमें देखने को मिलता है क्रिटी नाई में तो ये जो BK virus है वो धीरे धीरे करके activate होना शुरू होता है और उसके साथ साथ ही हमारा क्रिटी नाई धीरे धीरे करके उपर जाना शुरू करता है तो अगर आपका क्रिटी नाई एकदम से उपर होता है यानि कि आप एवरी मंथ रिपोर्ट करवाते हो पिछले महिने तक आपका रिपोर्ट इकदम नॉर्मल था एक था या एक के अंदर जो भी आपका नॉर्मल रेंज है उसमें था और अचा आपको त्यान में रखनी है दूसरा बीके वाइरस के वेसे दिखे जाये तिन्स टेज है वो धीरे-धीरे से एक्टिविट होता है पहले होता है वी यूरिया वाइरस यूरिया यानि कि वो डिटेक्ट होता है हमारे यूरिन टेज से लेकिन हमको बोडी में तो कुछ पता चलता ही नहीं ना क्रिटीन बढ़ने से ना बीके वाइरस एक्टिवेट होने से हमारे बोडी में बदलाव नहीं आता तो हम नॉर्मली इसका रिपोर्ट नहीं करते है तो हमें पता नहीं चलता उसके बाद वह थोड़ा सा आगे बढ़ता है और ब्लड में घुन मिल जाता तब हमारे डोक्टर्स को डावट चाता है कि यह शायद बीके वाइरस की एफेक्ट हो सकती है और तब जाके हम ब्लड रिपोर्ट करवाते हो जिसमें बीके वाइरस एक्टिवेट आता है तो समझ में आता है कि यह वाइरस एक्टिवेट हो गया उसकी वज़़े से 59 लगातार इंविनो सप्परेशन ले रहा है मतलब यह किम्नी ट्रांस्टांट की उसको यह जोकिम होना शुरूर होता है स्टार्टिंग में ज्यादा तर पहरे एक दो तीन महीने में किसी को बिके वायरस होता नहीं है क्योंकि वो धीर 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 अग्तिवेट होता है कि इम्म्निटी को बढ़ा है इम्म्निटी कम हो सब्सक्राइद नहीं के इसलिए मिके वायरी थी मिके वायरस एक्टवेट हो गया था तो इम्म्निटी की धिर से बढ़ाइन तो इम्मुनिटी के इस तरह से बढ़ाई जाती है, तो डॉक्टर्स क्या करेंगे, आपकी जो इम्मुनिटी बढ़ाने की कोशिश करेंगे, या फिर कुछ एडिजनल दवाई भी आपको दे सकते हैं, जो ये इंफेक्शन से वायर से लडने के लिए या फिर आपकी इम्मु ये सारा पार्ट तो हो गया, डॉक्टर्स का, डॉक्टर्स आपको इंजेक्शन भी दे सकते हैं, जो इम्मुनिटी बढ़ाने के लिए वह सकता है, या फिर इंफेक्शन को खतम करने के लिए वायरस को खतम करने के लिए भी हो सकता है, पुछ पेशन में बीके वायरस में जादा बढ़ जाता है और अगर घ्रिम्दी पे एफेक्ट जल्दी से पहुंचे कि इसा लग रहा है तो उसका प्लाजमा भी किया जा सकता है ठीक है तो यह सारी प्रोसेस होती है तो हम जोटी कर सकते हैं इसका मतलब कि हमे नेचरल तरीके से इंव्यுनिटि को कोशिश करना है किस दर संसा कर सकते हैं सबसे पहले तो आपका खानापीना एकडम सही होना चाहिए, आप एकडम हेलदी चीजे खाये हीति- फ्राइड चीजे स्वीट है घी बढ़ वाली चीजे यह सब बंढ बंद कर दिए मसाले वाली चीजे बंद कर दीजे, सिंपल खाना, हेल्दी खाना, प्रोटीन वाला खाना लीजे, गर्मा गर्म ताजा खाना आप खाईए, दूसरा पानी पीना और बढ़ा दीजे, पानी इतनी अच्ची चीज है हमारी बोडी के लिए, जो इम्मुनिटी को बढ़ाती है, और सभी प्रकार के रोगों से लड़ने की हमें हेल्प करता है, तो पानी पीना एकदम बढ़ा दीजे, खाना आप एकदम हेल्दी खाईए, सालसद आपका रूटीन अच्छा होना चाहिए, रात को टाइम से सो चाहिए, एकदम इनफ नीन लिजे, साथ गंटे, आठ गंटे आहराम से सोईए, और सुबह उठके थोड़ी सी एक्सराइस कीजिए, योगा कीजिए, ब्रेधिंग एक्सराइस कीजिए, जिसमें आपको योगा अगर आप कर रहे हो, तो कपाल भादी नहीं करना है, बाकि सारे योगा आप कर सकते हो, आप वॉप कर सकते हो, चलने जाहिए, सुबह शाम ये करिए, आप इम्मिनिटी को बढ़ाने के लिए, हर रात को सोने से पहले, गरम दूथ में थोड़ी सी घलदी डाल के पीए, हलदी जो चीज है वो anti-inflationary है, बैक्टेरिया से लड़ती है, वाइरस से लड़ने में हमें बहुत ही यूजपूट है भी है, तो रात को सोने से पहले, गरम, हलदी बाला, दूथ पीने के आधर दालिये, पूरे दिन बहुत सारा पानी पीजे, बस यही सारी चीज़े आपको ध्यान में रखनी है, और नेचरल तरीके से immunity बढ़ाने में आपको ध्यान देना है, चीके, BK वाइरस कितने टाइम में खतम हो जाता है, तो नॉर्मल अगर आप इस तरह सब कुछ ध्यान में रखोगे, खाने पीने में जान बेखोगे, एकसरास करोगे, यह सारी चीज़े करोगे, डॉक्टर ने जो दबाई दी है, वो टाइम टू टाइम लोगे, और टाइम टू टाइम बीच बीच में रिपोर्ट भी करवाना है, यह सारी चीज़े आप जान में रखोगे, तो तीन महीने, छे महीने, यह मैक्सिम एक साल में वो बीके वाइरस डी एक्टिवेट हो जाएगा, और उसके कुछ टाइम बाद दीरे जीर जाएगा, आपका क्रेटिन फिर से नर्मल रेंज में आ जाएगा, ज्यादा डरने की बात नहीं है, लेकिन अगर आपको बीके वाइरस एक्टिवेट हो गया और आपने कोई कदम नहीं उठाया, आपने डोक्टर की बात नहीं मानी और आपने एकदम रफ लाइफ आप जी रहे हो, कुछ भी खा रहे हो, तो समझ देना कि ये बीके वाइरस आपकी कीडमी को फिर से एक्टिव कर सकता है, सिरियस चीज है, लेकिन ज्यादा टेंशन लेने वाली चीज नहीं है, उस पे कदम उठाना चाहिए, हमारी इग्मिनिटी को बढ़ाने की कोशिश करने ही चाहिए, और डोक्टर आपको जो भी सुझाव देते हैं, वो सारे 100% फोलो कर देंचाहिए, बस इतनी सी चीज आप ज्यार में रखोगे, तीन महीने, छे महीने में आराउंड आपका बीके वाइरस जो है, वो डी एक्टिवेट हो जाएगा, और धीरे धीरे उसके बार क्रेटिनाइ फिर से नॉर्मल रेंज में आ जाएगा, एसा मत समझ ना कि बीके वाइरस डी एक्टिवेट होने के बाद तुरद भी आपका क्रेटिनाइ नीचे आ जाएगा, ऐसा नहीं होता है, वो दीरे दीरे से फिर से आपका क्रेटिनाइ जो है, वो नॉर्मल रेंज में आ जाएगा और शायद कुछ पेशन्स में इसा हो सकता है कि वो फिर से कभी भी नॉर्मल रेंज में ना जाये थोड़ा सा उपड रहेगा लेकिन स्टेबल हो जाएगा तो भी आपको चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है तो बस इतना सा मुझे इस वीडियो में बताना थे तो कि दोस्तो मैंने अभी पार्ट में बहुत सारे पेशन्स का सुना हुआ है पिजिन को बीके वायरस होता है और फिर पेशन्स बहुत ज्यादा चिंता में रहता है कि नेरे कि इतनी रख फेल हो जाएगी तो इतना अपना ध्यान बिल्कुल रखना है और डॉक्टर जो भी आपको बोते है उसका पालग दरना है तो बस इतना सा मुझे बीके वायरस के बारे में इस वीडियो में बताने की इच्छा थे दोस्तों आपको इसके बारे में कुछ जानना हो तो मुझे कमेंट में पूछ सकते हो लसके बाइने की बूर इको शुक शुष किसेगा है तेक्यू सूमेंच